एपिसोड नंबर 98 की स्टार्टिंग होती है और गाउसिया कह रही होती है, आमतौर पर युवा लोग बाहर रहते हैं और मौज मस्ती करना पसंद करते हैं, लेकिन बेहतर है कि जल्दी ही वो घर वापस आ जाए और घर पर ही खाना खाए। आखिरकार घर का ही खाना स्वादिष्ट होता है और ये सब मैं तुम्हारी भलाई के लिए कह रही हूँ। और वहीं यान उसकी बातें सुन मन में कह रही होती है, ऐसा लग रहा है जैसे कि गाउसिया मेरी परवाह कर रही है, लेकिन वास्तव में ऐसा नहीं है, वो मुझे चिढ़ा रही है। और आखिरकार मेरे पिछले जीवन में मुझे और मेरे डैड को उसके बारे में पता क्यों नहीं चला? और वहीं उसके डैड गाउसिया को गुस्से से देख रहे होते हैं और यान अपने डैड को इस तरह देख मन में कहने लगती है, डैड आखिरकार आपने भी उस पर अब ध्यान दे ही दिया। और फिर यान आगे बढ़ती हुए कहती है, ठीक है तो अब मैं ऊपर जा रही हूँ। तब डैड उससे कहते हैं, हाँ ठीक है। और वहीं गाउसिया भी कह रही होती है, अच्छे से आराम करना यान। और यान ऊपर जाती हुए मन में कहने लगती है, लकीली अभी सब कुछ ठीक चल रहा है। और अब डैड ने भी गाउसिया को देख लिया और मुझ पर उन्होंने विश्वास किया। और गाउसिया को अभी तक इस बात का एहसास नहीं हुआ है कि मुझे उसकी प्लान के बारे में पहले से ही पता है। और वहीं गाउसिया यान के डैड से कह रही होती है, डियर तुम काम कर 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 थक चुके होंगे, मैं तुम्हारे लिए चाय बना कर लाती हूँ। और फिर वो मन में कहने लगती है, अब मुझे इन लोगों को सजा देना शुरू करना चाहिए। और वहीं घर के बाहर फूजिनचेन खड़ा हुआ होता है और यान की रूम की ओर देखते हुए कहता है, यान अभी थोड़ा ठीक लग रही है और वो अभी अच्छा कर रही है। और गाउसिया बहुत ही ज्यादा चालाक है, तो इसीलिए मैं यान को उसके साथ अकेले नहीं निपटने दे सकता। और यान फ्यूचर में जो कुछ भी होगा मैं हमेशा तुम्हारे साथ रहूंगा। और फिर सीन शिफ्ट होकर हमें इनपेशेंट डिपार्टमेंट दिखाया जाता है, जहां यान जाती हुए मन में कैरी होती है, आखिरकार जियाओ जियाओ के डैड से मुझे मिलने का समय मिल ही गया। और जियाओ जियाओ ने मुझे बताया था कि उसने अपने डैड को एक अच्छे हॉस्पिटल में एडमिट कराया है ताकि उसके परेशान करने वाले रिश्तेदार उससे मिलने वहाँ पर ना आए। और फिर यान वार्ड नंबर 314 में पहुंचती है, जहां कोई चिल्लाते हुए कह रहा होता है, तुम्हारे पास हॉस्पिटल में एडमिट होने के लिए पैसे है, लेकिन मेरे मॉम के मेडिकल की फीस देने के लिए पैसे नहीं है, तुम सच में बहुत ही घटिया हो। और फिर हम देखते हैं कि जियाओ जियाओ को दो लोगों ने पकड़ा हुआ होता है और जियाओ जियाओ कह रही होती है, मेरे डैड को जाने दो कमीने, हम तुमको पहले ही बहुत सारे पैसे दे चुके हैं और तुम सच में बहुत ही ज्यादा लालची हो। और तभी वहाँ यान एंटर होती है और ये सब देख चौंक जाती है और मन में कहती है, क्या जियाओ जियाओ का अंकल फिर से? और फिर वो कहती है, कमीने रुक जाओ। जियाओ जियाओ उसे वहाँ देख चौंक जाती है और कहती है, नहीं यान तुम यहाँ से चली जाओ। और फिर तभी अंकल के व्यक्ति उन यान को भी पकड़ लेते हैं और यान खुद को उन्हें पकड़ता देख मन में कहने लगती है, अरे नहीं, गेट बंद कर दिया गया है और जो इतने सारे गार्ड को नियुक्त कैसे कर सकता है। और गाइस इसी के साथ एपिसोड नंबर 98 यहाँ एंड होता है। पसंद आया तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं आपको जल्दी नेक्स्ट एपिसोड में।